ने Kashmir से कोई अपना कैंडिडेट नहीं उतारा है, फिर भी ये पार्टियां भाजपा की लोकप्रियता से डरी हुई हैं। एनसी और पीडीपी को लगता है कि भाजपा ही Kashmir में जीत और हार तय करेगी, इसलिए वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। इन बातों का इजहार पार्टी के प्रवक्ता Altaf Thakur ने किया।
इस वक्त हमारे साथ BJP की तर्जुमान Altaf Thakur मौजूद हैं, सीधे उनसे बात करते हैं। सर, उमर अब्दुल्ला ने आज नॉमिनेशन फाइल किया है और सीधे तौर पर BJP पर इल्ज़ाम लगाया है कि BJP जो है मजहब की सियासत कर रही है।
देखिए, उमर साहब का बार बार BJP पे टारगेट करना या दूसरी जो रीजनल पार्टीज है Kashmir में BJP का पे टारगेट करना, जबकि वो जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने Kashmir से कोई कैंडिडेट नहीं उठाया है। उसके बाद भी डायरेक्ट आप देखिए, कोई भी जलसा, कोई भी स्पीच डायरेक्टली वो BJP को यहाँ हिट करते हैं या BJP के खिलाफ बोलते हैं। इसका सीधा सा मतलब है कि खौफ और दहशत इन पार्टियों में फैला हुआ है, क्योंकि Kashmir से जीत और हार जो डिसाइड करेगा वो भारतीय जनता पार्टी का काडर डिसाइड करेगा। यही वजह है कि मैक्सिमम आप चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या पीडीपी हो, वो भारतीय जनता पार्टी को Kashmir में टारगेट कर रहे हैं कि इवन कि हमारा अपना कोई कैंडिडेट है नहीं। उसके बाद भी टारगेट भारतीय जनता पार्टी को करना सीधा सा मतलब है कि खौफ और दहशत जो है उनमें फैली हुई है और उनको लग रहा है और उनको दिख रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ही यहाँ हार और जीत का जो फैक्टर है वो डिसाइड करेगी, इसलिए उनके दिल में खौफ और दहशत फैला हुआ है।